विकी कॉशल संग शादी के बाद पहली बार सेट पर पहुंची केटरीना कैफ सिंपल लुक ने जीता फान्स का दिल विकी कॉशल और केटरीना कैफ शादी के बाद अपने अपने काम पर वापस लोट आए हैं विकी को कुश दिन पहले ही सेट पर देखा गया था और उन्होंने इंस्टेग्राम पर भी वर्क मोड आउन के पोस्ट शेर किये थे लेकिन अब नई अवेली दुलहन केटरीना कैफ भी काम पर लोट आई हैं जिन्हें फिल्मेकर श्रीराम रागवन के साथ सेट पर बादशीत करते देखा गया इस दौरान वो बेहच सिंपल लुक में नजर आई जानकारी के मताबिक केटरीना कैफ फिलहाल सल्मान खान की मूवी टाइगर 3 की शूटिंग नहीं कर रही है लेकिन उन्होंने श्रीराम रागवन की मेरी क्रिस्मस की शूटिंग शूरू कर दी है बता दे कि केटरीना और विकी की शादी 9 डिसमबर को राजस्तान में हुई थी अपनी रॉयल वेडिंग सेरिमिनी के अगले दिन ही दोनों हानीमून के लिए मौल डीव्स रवाना हो गए थे इसके बाद वो मुंबई लौटे और केटरीना सीधे अपने ससुराल गई जहां पहली रसोई भी बनाई केटरीना और विकी कॉशल सोचल मीडा पर भी अक्टिव रहे दोनों ने एक दूसरे पर प्यार भी लुटाया इस बीच केटरीना ने अपने हातों में रची महनी की फोटो भी पोस्ट की जो देखते ही देखते वाइरल हो गई केट्रीना और विकी अपने जुहु वाले नहे गर में शिफ्ट हो चुके हैं हाल ही में दोनों ने ग्रुह प्रवेश किया इस पूजा विधी में पूरा परिवार मौजूद रहा केट्रीना ने विकी का हाथ था में एक फोटो भी शेर की थी जिसके कैप्शन में लिखा था होम केट्रीना से पहले विकी भी काम पर लौट चुके हैं उन्होंने अपनी अगली फिल्म की शूटिंग शुरू कर दी है वो गोविन्दा नाम मेरा और दे ग्रेट इंडियन फैमिली तक्त मेगना गुलजार की सैम बहादूर दे इमोडल अश्वस थामा जैसी फिल्मों में नजर आने वाले हैं